पाकिस्तान में अंजू को महंगे महंगे गिफ्ट दिये जा रहे हैं पाकिस्तान से अंजू के अब तक के कई विडियो सामने आ चुके हैं और जिसमें तो दावा ये भी किया जा रहा है कि अंजू पाकिस्तान में वो नसरुला के साथ बेहत खुश है अब ऐसे में सवाल इस बात का है कि क्या अंजू के नए नए विडियोस के पीछे कोई प्रोपिगेंडा तुने ही छिपा हुआ है और उसे वो महिंगे महिंगे गिफ्ट मिल रहे हैं उसके पीछे के असली कहानी क्या है एक रिपोर्ट के जरी आपको दिखाते है अंजू पर पाकिस्तान में तोफों की बरसात अंजू को महिंगे गिफ्ट मिलने का दावा पाकिस्तान के कारुबारी ने अंजू के लिए खोला पिटा रहा भारत से पाकिस्तान गई अंजू के रोजाना नए नए वीडियोस सामने आ रहे हैं जिसमें वो नसूल्ला के साथ दिख रही है और हर वीडियो के जरिये ये साबित करने की कोशिश की जा रही है कि अंजू पाकिस्तान में बेहत खोश है उसे किसी चीज़ की दिक्कत नहीं है मगर सवाल ये है कि कहीं ये वीडियो किसी प्रपगेंडा का हिस्सा तो नहीं कहीं किसी साजुश के तहट ये वीडियो वाइरल तो नहीं किये जा रहे पाकिस्तान के सिंध प्रांत के पत्रकार दिलीब कुमार खत्री ने भी अंजू का एक वीडियो जारी किया है इस वीडियो के जरिये दावा किया गया है कि पाकिस्तान में अंजू नसुरला के साथ बेहत खुश है इस वीडियो में अंजू नसुरला के साथ दिख रही हैं जिसमें नसुरला के कुछ रिश्टेदार भी शामिल हैं जो अंजू और नसुरला को गिफ्ट दे रहे हैं इस वीडियो में भी अंजू नसुरला के साथ खुश दिख रही है इस वीडियो में पाकिस्तान के जाने माने बिजनिसमेन भी नजर आए उन्होंने अंजू को महंगे गिफ्ट दिये और एक 10 मंजिला अपार्टमेंट में 40 लाख रुपे का फ्लेट गिफ्ट दिया अंजू को उस फ्लेट के पेपर भी दिये गए इस वीडियो में अंजू खुश तो दिख रही है लेकिन वो अपना चेहरा भी छिपाती नजर आ रही है ऐसे में वाइरल हुए इस वीडियो पर भी कई तरह के सवाल उठ रहे है आगिर अंजू वहाँ खुश है तो वो अपना चेहरा क्यों छिपा रही है अंजू 21 जून को एक महिने के विजट वीजा पर पाकिस्तान पहुँची थी वीजा एप्लिकेशन फर्म पर साफ साफ लिखा था कि वो विजट वीजा पर पाकिस्तान शादी करने के लिए जाना चाहती है हलाकि उसके घरवालों के इसकी कोई जानकारी नहीं थी फिर पाकिस्तान पहुँचने के बाद वो पहले नसरुला से मिली उसने अपना धर्म बदला, नाम बदला, वो अंजू से फातिमा बनी और अपने सोशल मीडिया के दोस्त नसरुला से निकाह भी किया इसके बाद उसका निकाहनामा भी सामने आया और कुछ वीडियो भी वाइरल हुए जिसमें वो नसुल्ला के अलावा उसके दोस्तों के साथ भी नज़राई लेकिन अंजू अब भारत लोटेंगी या नहीं इस पर भी सस्पेंस बना हुआ है दावा किया जा रहा है कि अंजू पाकिस्तान में नसुल्ला के साथ खुश हैं और अब वो भारत लोटना नहीं चाहती लेकिन दूसरी तरफ जिस तरह से सोशल मीडिया पर उसके एक के बाद एक वीडियो सामने आ रहे हैं वो किसी बड़ी प्लैनिंग का हिस्सा लग रहा है क्योंकि पाकिस्तान में अंजू के भवश को लेकर कई तरह के सवाल उठ रहे हैं क्योंकि अंजू पाकिस्तान के जिस इलाके में है वहां महिलाओं की इस्सिति जग जाहिर है ऐसे मैं नसुल्ला के साथ अंजू कि ये खुशी कितने दुनों तक रहे पाएगी इस पर किछ भी कहना जल्दबाजी होगी क्योंकि आशंका इस बात की भी जताई जा रही है कि पाकिस्तान में उसे भारत विरोधी मोहिं का हिस्सा बनाये जा सकता है वो आएसाई और आतंकी संगठनों का भी शिकार बन सकती है